यह है राजधानी दिल्ली में railway Station पर लगी एक भीषण आग। ये भीषण आग Sabzi Mandi railway Station के पास railway godown में लगी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से तार जल रहे हैं। एक बड़ा गोदाम था, हम कह सकते हैं वहां पर जबरदस्त आग लगी। लेकिन आग क्यों लगी, किस वजह से लगी, इन कारणों का अभी तक पता नहीं चला है। Delhi Fire सर्विस के डायरेक्टर अतुल गर्ग के मुताबिक एक फोन कॉल रिसीव हुई शाम को चार बजकर पच्चीस मिनट पर कि railway godown में आग लग गई है। उसके बाद अग्निशमन सेवा के लोग सक्रिय हो गए और तुरंत आनन फानन में वहां पर गाड़ियां पहुंची। उन्होंने आग बुझाने की कोशिश की। यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जबरदस्त आग लगी हुई है और ये आग इतनी भयानक थी कि चौदह अग्निशमन दस्ते या दमकल की गाड़ियां वहां पर इसको बुझाने के लिए पहुंची। पास से हम कह सकते हैं कि रेलगाड़ियों का मूवमेंट भी जारी रहा, यानी Station के पास ये आग लगी है। आप समझिए Station के आसपास कितना धुआं था और वहां से रेलगाड़ियों को भी गुजारा गया, क्योंकि हम शाम की बात करें तो शाम को railway ट्रैफिक ज्यादा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जबरदस्त आग लगी हुई है और ये आग इसलिए खतरनाक है क्योंकि ये Station के पास लगी हुई है। यहाँ एक और दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं कि पास में गाड़ियां खड़ी हुई हैं और आग है कि जबरदस्त तरीके से रूप लेती जा रही है, विकराल रूप लेती जा रही है। हालांकि इस आग पर काबू पा लिया गया है और ये जो दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं ये उस समय के हैं जब आग बुझाई जा रही थी, उससे पहले की ये बात है। आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से भयानक धुआं आसपास के लोगों को आतंकित कर रहा था। हालांकि इस आग पर काबू पाया जा चुका है। ये दृश्य जो हम आपको दिखा रहे हैं ये उस समय के हैं जब आग बुझाई जा रही थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ऊंची ऊंची लपटें उठ रही हैं और यहाँ पर जो टेलीकॉम के केबल हैं देखिए किस तरीके से जल रहे हैं। और ये गोदाम एक बड़ा गोदाम था जहां पर आग लगी और इससे कितना नुकसान हुआ है इसका अभी आकलन बाकी है, लेकिन नुकसान तो निश्चित तौर पर हुआ है। साथ ही साथ जब आग भीषण रूप ले रही थी उस समय जो गाड़ियों का मूवमेंट है उसको भी रोक दिया गया, लेकिन आसपास जो गाड़ियां खड़ी थी उनको वहां से हटाया गया। यहां आप देख सकते हैं ऐसी ही एक गाड़ी को हटाया जा रहा है। और यहां अग्निशमन दस्ते की बात करें तो उन्होंने बड़ी बहादुरी से इस आग को बुझाने की कोशिश की। पहले इस आग को समझा गया, उसके बाद किस तरीके से इस पर काबू पाना है उसकी योजना बनाई गई और उसके बाद हम कह सकते हैं कि इस आग को काबू पा लिया गया। लेकिन इस समय जबरदस्त गर्मी का सीजन चल रहा है, ऐसे में आग लगने की घटनाएं बढ़ रही हैं। लिहाजा railway के कर्मचारियों को पूरी सतर्कता बरतनी चाहिए कि इस तरीके की आग दोबारा ना लगे। जो भी आग को रोकने के उपाय हैं उन पर सख्ती से पालन करने की जरूरत है।